My dear students welcome to my channel मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि आप लोग मेरे वीडियोस देख तो लेते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। अब जल्दी जल्दी जाओ और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और शेयर करना भी मत भूलना।
नमस्कार छात्रों तो छात्रों, आज हम पढ़ेंगे NCERT Hindi Vasant part three class eight कामचोर। कहानी है ये एक। कहानी के प्रश्नों केउत्तरऔरभाषाकीबात। For your exam important question. तो डियर स्टूडेंट शुरू करते हैं। प्रश्न अभ्यास आपकी पुस्तक में है ये, उस, उसी से रिलेटेड ये वीडियो मैंने बनाया है आज। तो बच्चों, कहानी में मोटे मोटे किस काम के हैं, किन के बारे में और क्यों कहा गया है? मोटे मोटे किसको कहा गया है और क्यों कहा गया है? आपने कहानी पढ़ी होगी कामचोर। कामचोर होता है जो काम नहीं करना चाहता है, ठीक है, जिसका काम में मन नहीं लगता है। अगर कोई घर का उसके कोई काम बताता है ना, तो वो मना कर देता है, जो कोई बहाना लगा देता है, तो उसको क्या बोलते हैं? कामचोर कहीं का। तो कहानी में मोटे मोटे किस काम के हैं, बच्चों के बारे में कहा गया है। तो छात्रों, आपको समझ में आया कि किसको कहा गया है कहानी में मोटे मोटे? बच्चों के बारे में कहा गया है, क्योंकि वे घर के कामकाज में जरा सी भी, जरा मीन थोड़ी सी भी मदद नहीं करते थे तथा दिन भर उधम मचाते रहते थे। उधम होता है बच्चों शोर। क्या होता है उधम? शोर मचाना। और वह दिन भर कोई काम नहीं करते थे बच्चे और सारा दिन शोर मचाते रहते थे। इस तरह ये कामचोर हो गए थे। मीन आ, ऐसे ही कुछ काम नहीं करना तो वो कामचोर ही बन गए थे। मीन वो काम करना नहीं चाहते थे, उनको काम करना पसंद ही नहीं था। ठीक है बच्चों, तो आशा करती हूँ आपको ये पसंद आया होगा मेरे द्वारा समझाया गया। नेक्स्ट प्रश्न, बच्चों के उधम मचाने के कारण घर की क्या दुर्दशा हुई? अब कहानी में जब बच्चे शोर करते थे, को शोर मचाते थे, तो घर की दशा, दुर्दशा हुई। क्या दुर्दशा हुई? मीन दुर्दशा होता है बुरी हालत हो गई घर की। तो क्या हुई, आइए उत्तर के माध्यम से जानते हैं।
तो छात्रों, बच्चों के उधम मचाने से घर अस्त व्यस्त हो गया। आप भी अपने घर में उधम मचाते होंगे, आपकी मम्मी दादी डांटती होगी आपको। उसी तरह इस कहानी में आपकी ही उम्र के ये बच्चे हैं और वैसे ही लेखक ने भी ऐसी कहानी पे लिखी है कि आपको उससे कुछ सीखना है। आप जानते हैं कि Hindi विषय से हम अपने जीवन को कैसे जिए, उससे संबंधित बातें सीखते हैं हम अच्छी अच्छी, और कैसे हमें कहाँ बोलना चाहिए, किसके साथ, बड़ों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, ये सारा ही हमें Hindi विषय से मीन अपना जो भी लिटरेचर होता है, हमारा जो कल्चर होता है, हम अपने विषय से ही सीखते हैं। जो Hindi विषय, इंग्लिश विषय जो होते हैं ना, इन इनमें जो कहानियाँ होती हैं, इनके माध्यम से हम अपना जीवन आज कैसे व्यतीत करना चाहिए उसके बारे में बहुत कुछ जान जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो उसी प्रकार यहाँ पर कहानी में भी बच्चे हैं जो शोर मचाने से शोर मचाते हैं और घर को अस्त व्यस्त कर देते हैं। मटके, सुराहियाँ, सुरा इधर उधर लुढ़क गए। मटके मीन घड़े, जिनमें पीछे ज़माने में पानी भर के रखते थे घर में, उसमें ठंडा रहता था। सुराही में बहुत ठंडा पानी रहता था गर्मियों में भी। तो वह लुढ़क गए। मिट्टी के बर्तन होते हैं ये। घर के सारे बर्तन अस्त व्यस्त हो गए, मीन फैल गए। जो जिस जगह पर रखते रखे थे वहाँ पर नहीं रहे। पशु पक्षी इधर उधर भागने लगे। घर में धूल मिट्टी कीचड़ का ढेर लग गया। मटर की सब्जी बनने से पहले भेड़ें खा गईं। अब घर में भेड़ें भी आ गई हैं और मटर की मटर सारे ही किसने खा लिए? भेड़ों ने, शीप ने। मुर्गे मुर्गियों के कारण कपड़े गंदे हो गए और इस वजह से पारिवारिक शांति भी भंग हो गई। अब जो परिवार में शांति रहती थी वो भी भंग हो गई। भंग मीन वो उथल पुथल हो गई, मीन अब वो घर शांत शांत वातावरण नहीं रहा, वह शांत हो गया। किसने किया? बच्चों ने। अम्मा ने तो घर छोड़ने का फैसला ही कर लिया। मीन बच्चों, बड़े बुजुर्ग जो होते हैं ना, वो ज़्यादा शोर पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि उन्होंने सारी ज़िंदगी जो है आपको सजाने संवारने में ही तो लगा दी है अपने बच्चों को। तो अब आगे उनके बच्चे जो होते हैं, अगर वो उसी प्रकार का घर नहीं रखते जैसा वह रखते थे, साफ सफाई वाला या शांत वातावरण बनाकर रखना है, ऊंचा नहीं बोलना, तो उनको बहुत दुख होता है। तो वह जो अब इस घर की जो अम्मा है वो तो घर छोड़ने का फैसला ले चुकी थी, उसने ले लिया है फैसला। तो आगे आपने स्टोरी पढ़ी होगी तो आप तो जानते होंगे आगे क्या हुआ। चलो नेक्स्ट प्रश्न करते हैं।
या तो बच्चा राज कायम कर ले, कर लो या मुझे ही रख लो। अब अम्मा क्या कह रही है, या तो बच्चा राज कायम कर लो, मीन उस अपने पुत्र को बोल रही होगी, क्योंकि उन्हीं के बच्चे हैं ना, उनके, उसके बेटों के ही बच्चे होंगे ना वहाँ पर, बहू बेटे, है ना। तो वो बोल रही है या तो या तो ये बच्चों का राज कायम कर लो आप, मीन समझाना चाहिए ना पेरेंट्स को ही तो समझा, माता पिता ही समझा सकते हैं बच्चे को, और कोई नहीं समझा सकता। तो उसी प्रकार या मुझे ही रख लो, अम्मा ने अब कहा। इसका परिणाम क्या हुआ? अब ऐसी बात अम्मा ने कह दी तो उसका क्या नतीजा निकला, क्या रिजल्ट निकला, क्या परिणाम हुआ, आइए जानते हैं। अम्मा ने बच्चों द्वारा किए गए घर के हालत को देखकर ऐसा कहा था। अम्मा ने क्यों कहा था? क्योंकि बच्चों ने सारा घर अस्त व्यस्त कर दिया था, तो ही उन्होंने ऐसा कहा था। जब पिताजी ने बच्चों को घर के काम काज में हाथ बटाने को कहा, तब उन्होंने उसके विपरीत सारे घर को तहस नहस कर दिया। अब आपके दादा या दादी जी भी कह आपको काम बताते होंगे, आप नहीं करते होंगे, तो बच्चों वो अच्छी बात नहीं होती है, क्योंकि कहना मानना चाहिए, हमें बड़ों का रिस्पेक्ट करना चाहिए, आदर करना चाहिए। उनके उन छोटे छोटे काम होते हैं, उनको कोई पिताजी कुछ बोलते हैं चश्मा ला दो या मेरा खाना ला दो या पानी का गिलास दे दो, यही तो होते हैं छोटे छोटे काम बुज़ुर्गों के, और क्या होते हैं बड़े। तो ये तो आप अच्छे से कर सकते हो ना, तो उन बच्चों ने नहीं किया और उस उल्टा उनको विपरीत मीन उल्टा उस सारे घर को तहस नहस कर दिया, जिससे कि अम्मा भी बहुत परेशान हो गई थी। इसका परिणाम ये हुआ कि पिताजी के घर की किसी भी चीज़ को बच्चों की, बच्चों को हाथ ना लगाने की हिदायत दे डाली। अब पिताजी क्या करने लगे, पिताजी ने क्या कह दिया कि बच्चे जो हैं वो घर का किसी भी सामान को हाथ नहीं लगाएंगे। हिदायत मीन उनको सलाह दे दी कि कोई भी बच्चा जो है मेरे सामान को या घर के सामान को छुएगा नहीं। अगर किसी ने घर का काम किया तो उसे रात का खाना नहीं दिया जाएगा। किसी ने घर का काम किया तो उसे रात का खाना नहीं दिया जाएगा। मीन ऐसा कोई बच्चा करेगा तो उसको रात को क्या, उसको पनिशमेंट रख दी कि उनको खाना नहीं मिलेगा रात का, ठीक है। तो बच्चों हमें बड़ों का कहना मानना चाहिए, इस पाठ से तो यही शिक्षा मिल रही है। तो कामचोर कहानी क्या संदेश देती है, क्या संदेश देती है कामचोर कहानी? अब आइए उत्तर के माध्यम से जानते हैं। ये एक हास्य प्रधान कहानी है, मीन हंसने वाली। आपको हंसी भी आई होगी कहानी पढ़कर और मज़ा भी आया होगा और आपको अपने भी कुछ यहाँ दृश्य देखने को मिले होंगे कि आप भी ऐसा ही करते हैं। तो ये कहानी जो है बच्चों संदेश देती है कि बच्चों को घर के कामों से अनभिज्ञ नहीं होना चाहिए, मीन अनजान नहीं होना चाहिए। उनको घर के काम काज सीखने चाहिए और देखते रहना चाहिए कि उनके मम्मी पापा कैसे घर के काम करते हैं, उनको भी तो आगे करने हैं ना। तो उन अनभिज्ञ अनजान नहीं अनजान नहीं रहना चाहिए घर के कामों से। आपको भी अगर मार्केट से सामान ला रहे हैं आपके पापा, आपको देखना चाहिए, उनकी हेल्प करनी चाहिए। मम्मी के घर, लड़कियों को घर के काम में हाथ बटाना चाहिए मम्मी का, क्योंकि सार बहुत काम होता है घर का। तो छोटे छोटे काम अगर बच्चे कर देते हैं ना तो मम्मी पापा दादा दादी सब खुश हो जाते हैं बच्चों से। ठीक है, आपको भी अपने घरों में ये फॉलो करना है बेटा। उन्हें उनके स्वभाव के अनुसार उम्र और रुचि ध्यान में रखते हुए काम कराना चाहिए। मीन बच्चों के उनके स्वभाव के मीन नेचर के अनुसार उम्र, उम्र मीन एज और रुचि मीन अपना इंटरेस्ट कि आप ये बच्चे जो हैं माता पिता ही करवा सकते हैं, ये उनको पता होता है हमारे बच्चे इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, तो उनको ये सब ध्यान रखते हुए काम सिखाना चाहिए बच्चों को। माता पिता से भी रिक्वेस्ट है कि माता पिता जो हैं अपने बच्चों को अच्छे अच्छे संस्कार सिखाएँ, क्योंकि माता पिता के अलावा चाचा चाची या दादा दादी कुछ बोलेंगे ना तो माँ को अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि माँ ही जो होती है वही अपने बच्चों में अच्छे संस्कार और बुरे संस्कार दोनों दे सकती है। ठीक है, तो बच्चे माँ का ही ज़्यादा कहना मानते हैं। तो जिससे बचपन से ही उनके काम के प्रति लगन तथा रुचि उत्पन्न हो, ना कि उब। उब मीन वो आलसी ना बने, बचपन से ही उनमें क्या बने, काम करने की आदत बन जाए, पैदा हो जा, उसमें उत्पन्न हो जाए। मीन छोटे छोटे काम बताते रहना चाहिए पेरेंट्स को, बच्चों को, और सिखाते रहना चाहिए। अच्छे बच्चे तभी कहलाते हैं। क्या बच्चों ने उचित निर्णय लिया कि अब चाहे कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पिएंगे? क्या बच्चों ने जब दादा ने ये बोला था, पिताजी ने कि कोई किसी को खाना नहीं मिलेगा रात का, तो कोई काम नहीं करेगा, तो क्या बच्चों ने उनका उनके निर्णय निर्णय जो लिया था वह उचित था? क्या बच्चों ने उचित निर्णय लिया कि अब चाहे कुछ भी हो जाए हिलकर पानी भी नहीं पिएंगे? तो ये उचित था आपके आपके नज़रिए से? आप भी बच्चे हैं तो आप अपने विचार लिख सकते हैं। तो हम जानते हैं उत्तर के माध्यम से बच्चों द्वारा लिया गया निर्णय उचित नहीं था, मीन सही नहीं था, क्योंकि स्वयं हिलकर पानी ना पीने का निश्चय उन्हें और काम और भी कामचोर बना देगा। मीन उनको और भी कुछ भी काम नहीं करेंगे अगर वो उठकर पानी भी नहीं पिएंगे तो वे तो बोझ बन गए, वे कभी भी कोई काम करना सीख ही नहीं पाएंगे।
अगर वो ऐसा करेंगे कि हम हिलेंगे ही नहीं अब। बच्चों को काम तो करना चाहिए, पर समझदारी के साथ। बड़ों को उनको काम सिखाना चाहिए और आवश्यकता अनुसार मार्गदर्शन देना चाहिए। मीन बच्चों को सिखा, बच्चों को सीखना चाहिए और बड़ों को सिखाना चाहिए प्यार से कि बच्चा जो है वो उसको प्रेम पूर्वक भाव से सीख जाए उस काम को। डांट डांट कर नहीं बच्चा कभी भी काम करता। ये तो पेरेंट्स के लिए हिदायत है कि प्यार जिस तरह से आपके बच्चे आपका कहा मानते हैं उसी तरह उनको काम सिखाना चाहिए, ठीक है। और घर के सामान्य काम हो या अपने, अपना निजी काम, प्रत्येक व्यक्ति को अपनी क्षमता के अनुरूप उन्हें करना करना आवश्यक है। क्यों आवश्यक क्यों है क्यों है? क्योंकि बच्चों जब कभी हमें ज़िंदगी में अकेले भी रहना पड़ सकता है, घर में रहना पड़ता है ना कई बार इमरजेंसी में मम्मी पापा कहीं बाहर चले जाते हैं और आपके exam होते हैं, तो फिर exam के दिनों में आपको वहाँ अपना काम खुद भी करना पड़ेगा, सब कुछ सेटअप करके ही आपको घर से निकलना पड़ेगा ना। तो इसीलिए सीखने चाहिए अपनी क्षमता के अनुसार। मीन अपने जितनी कैपेसिटी है आपकी काम करने की, उसके उसके अनुरूप आपको आवश्यक ज़रूरी ज़रूरी काम जो है सीख लेने चाहिए। क्यों सीख लेने चाहिए? क्योंकि सेल्फ डिपेंडेंट बनना बच्चों बहुत ज़रूरी है। जब तक आप सेल्फ डिपेंडेंट नहीं बनोगे, अपने काम खुद नहीं करोगे ना, आप ज़िंदगी में कभी खुश नहीं रह पाओगे। जो बच्चा अपने सारे काम अपने आप कर लेता है वो कहीं भी जाए, इंडिया के कोने में, बाहर किसी भी कोने में जाए देश के, परंतु वो कभी भी दुखी नहीं हो सकता, क्योंकि उसने घर में सीखा हुआ है सेल्फ डिपेंडेंट रहना, ठीक है। तो आपको भी सेल्फ डिपेंडेंट बनना है पहले अपनी क्षमता के अनुसार, अपनी जितनी आपकी कैपेसिटी है उसके अनुसार काम करना है। इसलिए ज़रूरी है क्योंकि क्षमता के अनुरूप किया गया कार्य सही और सुचारू रूप से होता है। मीन सही भी होता है और सही ढंग से भी होता है। यदि हम अपने घर का काम या अपना निजी काम नहीं करेंगे तो हम कामचोर बन जाएंगे। अगर हम अपना काम भी नहीं करते हैं ना, तो हम क्या बनेंगे? कामचोर बन जाएंगे। मीन हमें काम नहीं करना पसंद नहीं आएगा, हमें हम काम ही नहीं करना चाहेंगे ज़िंदगी में। हमें अपने कामों के लिए आत्मनिर्भर रहना चाहिए। हमें हर काम अपना जो है अपने आप करना चाहिए, ठीक है। तो छात्रों, कुछ ना कुछ तो आपको मेरी बातें माइंड में पड़ रही होंगी। तो आशा करती हूँ कि आपको ये मेरे द्वारा समझाया गया प्रश्नों के उत्तर पसंद आ रहे होंगे। अगर आ रहे होंगे तो प्लीज़ लाइक तो कर सकते हैं ना वीडियो को, तो लाइक।
प्यारे बच्चों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिल सके। लाइक और शेयर भी जरूर कर देना।